हेलो फ्रेंड्स, क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ एलआईसी एजेंट अपनी एजेंसी से हर साल लाखों कमाते हैं, जबकि कई एजेंट मुश्किल से साल भर में बारह पॉलिसी करते हैं, वो भी अपनी एजेंसी से आखिरी महीने में। ऐसा आखिर क्यों होता है? आखिर कुछ एजेंट ऐसा क्या खास काम करते हैं कि जिनसे उनकी एजेंसी में लगातार बीमा होते रहते हैं, जबकि औरों की एजेंसी महीने में एक बीमे को भी तरस जाती है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी क्यों एक एजेंट अपनी एजेंसी से अपने सपनों को पूरा करता है और दूसरा एजेंट बस अपनी एजेंसी की गाड़ी को किसी तरह धक्का मार मार कर खींच रहा है। तो सबसे पहला पॉइंट है मेक ह्यूज प्रोस्पेक्ट लिस्ट। आपकी प्रोस्पेक्ट लिस्ट में हमेशा सफिशिएंट नाम होने चाहिए। किसी भी फैक्ट्री को चलाने के लिए सबसे पहले रॉ मटेरियल की ज़रूरत होती है। अगर कच्चा माल ही नहीं होगा तो फैक्ट्री प्रोडक्ट कैसे तैयार करेगी, कैसे उन्हें मार्केट में बेचेगी। हर फैक्ट्री ऑनर ये बात अच्छी तरह जानता है, इसलिए वो हमेशा अपनी फैक्ट्री के लिए इनफ कच्चे माल की व्यवस्था करता है, जिससे कभी भी उसकी फैक्ट्री में ताला लगाने की नौबत ना आए। और एक एलआईसी एजेंट की फैक्ट्री उसकी एजेंसी होती है, उसका कच्चा माल लोग होते हैं जिनको वो जानता हो। इसलिए यह ज़रूरी है कि आपके पास बहुत सारे लोग हों। आप उन लोगों की लिस्ट बना लीजिए और एक डायरी में नोट करते रहिए। और हमेशा ध्यान रखें कि इस डायरी में रोज़ दस से बीस नाम ऐड होते रहें। इसके लिए आपको जिससे भी मिलना है उसका मोबाइल नंबर ज़रूर लेना है और हो सके उसके मोबाइल में भी आप अपना नंबर फीड करा लें, जिससे आप जब भी कोई मैसेज उन्हें करें तो वो आपको पहचान सके। तो आप सोच रहे होंगे कि रोज़ आपको दस से बीस नाम कैसे मिलेंगे। देखिए फ्रेंड्स, आप रोज़ मार्केट में निकलिए, हर दिन अपने आसपास के अनजान लोगों के साथ नॉर्मल बातचीत करने की हैबिट बनाइए। आप सब्जी ले, राशन ले, कपड़े ले, हर जगह बातचीत करने की आदत को बनाए रखिए और लास्ट में चलते हुए उनका मोबाइल नंबर जरूर लें। आप ऐसी जगह पर जाने की हैबिट बनाइए जहां आपको भीड़ मिलती हो, जैसे मंदिर, मस्जिद या धार्मिक स्थान या कोई मेला या पार्क, जहां आपको हमेशा लोगों का झुंड जरूर मिलेगा। ऐसी जगहों पर आपको नए नए कॉन्टैक्ट्स मिल जाएंगे। रोज़ जो भी नए कॉन्टैक्ट आपको मिलते हैं, आप उन्हें अपनी प्रोस्पेक्ट लिस्ट वाली डायरी में ज़रूर ऐड कर लीजिए। फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि रोड पर आपको बहुत सारे होर्डिंग्स नज़र आते हैं जो शुभकामनाओं वाले होर्डिंग्स होते हैं। उन पर नंबर नोट किए होते हैं। आप उन नंबर को अपने मोबाइल फ़ोन में नोट कर सकते हैं। आप अपने आसपास के सरकारी ऑफिस में जाइए, कुछ छोटा सा गिफ्ट या डायरी लेके जाइए, जैसे कैलेंडर है, तो आप उन्हें मिलिए और उनसे उनका मोबाइल नंबर ज़रूर लीजिए।
आप अपने आसपास के सभी सरकारी स्कूल्स, प्राइवेट स्कूल या कॉलेजेस में जाकर टीचर्स और स्टाफ के मोबाइल नंबर ज़रूर लीजिए। आप हमेशा ये सोचिए कि अगर आपने एक नया नंबर अपनी डायरी में नोट कर लिया है तो आपने पचास रुपये कमा लिए। अब आप पूछेंगे ये कैसे? क्योंकि अगर आपने दस नए नंबर जोड़े और उन नई दस में से आपकी एक भी कॉन्टैक्ट आपको मिल जाता है, यानी एक भी पॉलिसी आपको मिल जाती है, तो आसानी से आपकी सेल हो जाएगी। और एक सेल का मतलब होता है आपको कम से कम पाँच सौ रुपये की इनकम तो होगी ही। अगर इस इनकम में डिवाइड करें हम दस से तो आता है पचास रुपये। इसका मतलब है कि आपको हर एक कॉन्टैक्ट से फिफ्टी रुपीज़ मिला। अपने घर में आए इनविटेशन को एक्सेप्ट करिए और फंक्शन में ज़रूर जाइए। देखिए, फंक्शन को आप एक ऐसा समझिए जैसे हीरे की खान। अगर आपको कोई हीरे की खान में छोड़ दे और कहा जाए जितने चाहे उतने हीरे उठा लो, तो ऑब्वियसली सी बात है कि आप मैक्सिमम हीरे उठाने का प्रयास करेंगे। बिल्कुल उसी तरह फंक्शन भी होते हैं। आप हर फंक्शन में मैक्सिमम लोगों को जानने का, उनसे मिलने का प्रयास कीजिए। देखिए फ्रेंड, जिस तरह ईश्वर ने अलग अलग इंसान बनाए हैं, उसी तरह हर इंसान की अलग अलग इच्छाएं भी होती हैं। जैसे किसी को अपने बच्चों को फॉरेन में एजुकेशन दिलानी है, किसी को फॉरेन टूर करने हैं, किसी को बड़ी गाड़ी खरीदनी है, किसी को अपनी बेटी की शादी बहुत धूमधाम से करनी है, या किसी को अपने बुढ़ापे के लिए पेंशन का इंतज़ाम करना है। बस आपको उनकी ज़रूरत को समझना है, उनकी रिक्वायरमेंट्स को समझना है और अपने इंश्योरेंस का सही प्रोडक्ट उनको समझाना है। कुछ लोग आपका प्रोडक्ट तुरंत समझ जाएंगे और कुछ लोग आपका प्रोडक्ट को बिल्कुल समझ नहीं पाएंगे और तुरंत ना कर देंगे। पर आपको रोज़ नई सेल मिलती रहे, इसके लिए ज़रूरी है कि आपके आसपास बहुत सारे लोग हों। इसलिए इस वीडियो में बताए गए सारे तरीके अपनाएं और अपने प्रोस्पेक्ट लिस्ट को बढ़ाते रहिए। पूरा वीडियो ध्यान से देखने के और सुनने के लिए आपका दिल से आभार। इसी तरीके के और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बगल में बना हुआ बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। Thank you friends.